Hi everyone, you are with Tech Talk with Lalitesh. So आज का जो हमारा वीडियो है वो ये है कि RSLogix500 software में हम कंप्यूट मैथ इंस्ट्रक्शंस कैसे यूज करते हैं इनके बारे में जानेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको कंपैरेटर्स के बारे में बताया था कि कंपेयर इंस्ट्रक्शंस कैसे यूज करते हैं। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। सो my dear friends, आज हम बात करेंगे कंप्यूट मैथ इंस्ट्रक्शंस में। आप अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ऊपर एक इंस्ट्रक्शन प्लेट में एक ऑप्शन है कंप्यूट मैथ। इस कंप्यूट मैथ में यहाँ पर एक सीपीटी ब्लॉक है जिसको कंप्यूट बोलते हैं। सीपीटी निमोनिक है add instruction, subtract, multi, division, square, negate, convert to BCD, from convert from BCD and grey code. तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कंप्यूट मैथ इंस्ट्रक्शंस है जो कैलकुलेशन में हम लोग यूज करते हैं। सो डियर फ्रेंड्स, हम कैसे यूज करेंगे एक एक करके जानेंगे। तो सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि कंप्यूट मैथ इंस्ट्रक्शंस करते क्या है। तो कंप्यूट मैथ इंस्ट्रक्शंस का जो एक्चुअली वर्क होता है वो ये होता है कि ये कैलकुलेशन के लिए काम आते हैं, यानी कि एनी टू वैल्यूज हैं उनको अगर आपको ऐड करना है, उनको सब्ट्रैक्ट करना है, मल्टीप्लाई करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, देन आपको <clears throat> डिवाइड करना है तो कैसे करेंगे। तो डिफरेंट डिफरेंट कैलकुलेशंस में हम लोग यूज करते हैं। सो डियर फ्रेंड्स, कैलकुलेशन के लिए सबसे अच्छी बात क्या है कि रेफरेंस के लिए आप क्या कर सकते हैं, एक काउंटर ले सकते हैं। तो मैंने एक इनपुट ले लिया और एक यहाँ से काउंटर ले लिया, राइट। एंड uh, आप एड्रेसिंग कर सकते हैं I zero dot zero slash zero. तो एक इनपुट पल्स होगी काउंटर के लिए, काउंटर एड्रेस ले लीजिए यानी C five colon zero, right. Then मैं एक और काउंटर ले लेता हूँ क्योंकि जो भी आप कंप्यूट मैथ इंस्ट्रक्शन आप यूज करेंगे उसमें मिनिमम दो वैल्यू तो आपको यूज करनी पड़ेंगे। यानी अगर आप एडिशन यूज करना चाहते हैं तो एनी टू वैल्यूज़ को आपको ऐड करना पड़ेगा, तो मिनिमम दो वैल्यू तो आपको चाहिए। तो इसलिए मैंने यहाँ से क्या किया, रेफरेंस के लिए मैंने दो काउंटर ले लिए, यानी एक ये काउंटर ले लेता हूँ, यहाँ पर एक और इनपुट ले लेते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ से <clears throat> मेंशन कर दिया कि ये मेरा इनपुट पल्स बेसिकली सेकंड है, जैसे ये इनपुट पल्स और ये मेरा सेकंड हो गया। एंड आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिए कि इनपुट पल्स फर्स्ट, यानी दो अलग अलग काउंटर हैं जिनको कि मैं पल्स दे रहा हूँ। देन यहाँ से सी फाइव कॉलन वन मैंने एक और काउंटर एड्रेस ले लिया। अब मुझे क्या करना है <clears throat> कि जो दोनों काउंटर हैं इन दोनों काउंटर की वैल्यूज़ को मुझे ऐड कराना है, यानी मैं चाहता हूं कि दोनों काउंटर जैसे भी आगे बढ़ें दोनों की वैल्यू एडिशन हो।
तो उसके लिए आज जो मैं बात करूँगा वो बेसिकली है ऐड इंस्ट्रक्शन। <clears throat> सबसे पहला है एडिशन, इसका निमोनिक होता है ए डबल डी, लेकिन ये इंस्ट्रक्शन है एडिशन। तो एडिशन पे मैंने जैसे ही क्लिक किया तो ये इंस्ट्रक्शन राइट साइड में हमारा पुट हो गया। इसका मतलब यह है कि ये इंस्ट्रक्शन जितने भी होते हैं कंप्यूट मैथ वाले वो सब राइट साइड में कनेक्ट होंगे। ये आउटपुट टाइप के इंस्ट्रक्शन हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि ऐड इंस्ट्रक्शन में यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक है सोर्स ए, एक है सोर्स बी और एक है डेस्टिनेशन। तो इसका मतलब ये होता है कि सोर्स ए पर जो वैल्यू होगी वो बी से ऐड होगी, यानी यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो बी से ऐड होगी, देन इन दोनों का रिजल्ट डेस्टिनेशन में जाएगा। तो फ्रेंड्स, अभी आप देख पा रहे हैं मैंने दो काउंटर लिए हुए हैं यहाँ पर, <clears throat> आप लोग देख पा रहे हैं मैंने दो काउंटर लिए हुए हैं। तो मैं चाहता हूं कि दोनों काउंटर जब काउंटिंग करें तो इन दोनों की वैल्यू ऐड हो। तो पहले वाले काउंटर में आ, जब मेरा काउंटर चलेगा तो इसका एक्यूमुलेटर चलेगा, तो इसकी वैल्यू एक्यूमुलेटर एड्रेस मैं सोर्स ए में दे दूंगा, दूसरे वाले का एक्यूमुलेटर एड्रेस मैं सोर्स बी में दे दूंगा और डेस्टिनेशन पर मैं रिजल्ट ले सकता हूँ। <clears throat> तो जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि काउंटर का एक्यूमुलेटर एड्रेस आप कैसे देते हैं, तो C five colon zero zero मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि काउंटर मेरा ऊपर वाला है, एंड डॉट ए सी सी आप लिखेंगे तो ये पहले वाले इस वाले काउंटर का एक्यूमुलेटर आ गया। <clears throat> देन आप सोर्स बी में आप चाहते हैं ऐड करना तो दूसरे वाले काउंटर का एड्रेस आप ले लीजिए one dot A C C. Then उसके बाद आप इन दोनों का रियल डेस्टिनेशन पर चाहते हैं तो डेस्टिनेशन आपका क्या हो सकता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि एक इंटीजर होता है, आप वो ले सकते हैं। तो इंटीजर एड्रेस आप एन सेवन कॉलन जीरो आप पुट कर लीजिए यहाँ से, जैसे मैंने ये कर दिया N seven colon zero. Means जब दोनों काउंटर पल्सेस काउंट करेंगे तो दोनों का रिजल्ट ऐड होके, यानी ये एडिशन ब्लॉक है मेरा एन सेवन कॉलन जीरो में आ जाएगा। इतना करके आप वेरीफाई करेंगे। आप देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ पर एडिशन के लिए इनपुट कोई लिया नहीं है, ये इनपुट डिपेंडेंसी ख़त्म कर दी, डायरेक्टली ऐड होता रहेगा जैसे जैसे काउंटर्स हमारा काउंट करेंगे पल्सेस को। इतना करके आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये काम करेगा। <clears throat> सो फ्रेंड्स, इनिशियली आपका ये वाला काउंटर एक्यूमुलेटर जीरो पर है, दूसरा भी, तो दोनों का एडिशन अभी जीरो आ रहा है। जैसे ही मैं इसको आगे बढ़ाऊंगा, यानी पहली पल्स मैंने इसको दिया एंड सेकेंड पल्स भी दिया इसको, तो आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स कि पहले वाला काउंटर दो पे है, दो यहाँ पे एक्यूमुलेटर है एंड दो के साथ सोर्स बी की वैल्यू जो जीरो है अभी ऐड होके रिजल्ट टू आ गया। अब मैं दूसरे वाले काउंटर को पल्स काउंट कराता हूँ तो आप देखेंगे कि दूसरा वाला काउंटर मेरा काउंट्स करते हुए आगे जा रहा है, राइट। जैसे सपोज दूसरे वाले ने काउंट किया थ्री, तो ऊपर वाले काउंटर का टू और इस वाले का थ्री, दोनों का एडिशन होके फाइव रिजल्ट यहाँ पर एन सेवन कॉलन जीरो पर आ गया।
तो इस तरीके से ये ADDITION ब्लॉक काम करता है। तो ADDITION ब्लॉक का पर्पज क्या होता है, दो वैल्यूज को ऐड करना, यानी सोर्स ए के साथ सोर्स बी की वैल्यू क्या होगी, ऐड होगी, प्लस होगी, देन उसका रिजल्ट यहाँ पर आएगा, जिसको कि आप फर्दर कहीं यूज कर सकते हैं। So this is the basically ADDITION instruction, right. तो इस तरीके से हम यूज करते हैं ADDITION इंस्ट्रक्शन। अगर आप चाहते हैं, ये अभी जो भी ADDITION ब्लॉक मैंने लिया है ये राउंड ऑफ वैल्यू के लिए है। राउंड ऑफ का मतलब होता है कि, अ, पॉइंट्स में एडिशन नहीं करेगा क्योंकि इंटीजर एड्रेस है। अगर आप चाहते हैं कि पॉइंट में एडिशन करने का कोई ADDITION ब्लॉक होना चाहिए तो आप वो ले सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, मैं एक और ADDITION ब्लॉक लेकर आपको दिखा देता हूँ। <clears throat> तो वो क्या रहेगा हमारा, यहाँ पर आप लिख सकते हैं एडिट टाइटल में ADDITION, uh, block for ADDITION block for round off values. Round off मतलब पॉइंट में ऐड नहीं करेगा ये। अगर आप चाहते हैं मेरा पॉइंट्स में भी ऐड होना चाहिए तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एडिट टाइटल दे देता हूँ, ADDITION ब्लॉक <clears throat> फॉर पॉइंट और रियल वैल्यूज। पॉइंट भी बोलते हैं, रियल भी बोलते हैं, या मैं बोलूँ तो फ्लोट वैल्यूज भी बोलते हैं, यानी ये सब पॉइंट्स का एडिशन है। तो एक चीज़ बताना चाहता हूँ, क्योंकि काउंटर दोनों राउंड ऑफ वैल्यू में चलते हैं तो इसीलिए एडिशन में राउंड ऑफ नहीं लेंगे, यहाँ पर दूसरे एड्रेसेस लेने होंगे। तो सपोज that मैं यहाँ पर फ्लोट एड्रेसेस ले लेता हूँ, इंटीजर के जस्ट नीचे है, तो फ्लोट एड्रेस यहाँ से कुछ एड्रेस आप बढ़ा लीजिए प्रॉपर्टी से। तो एक मैंने ये ले लिया फ्लोट, सेकंड मैंने ये लिया, एंड थर्ड आप कुछ और ले सकते हैं, यानी अलग-अलग एड्रेसेस ले लिए। यानी ये भी वही काम करेगा कि सोर्स ए के साथ जो वैल्यू है सोर्स ए सोर्स बी के साथ ऐड होगी एंड रिजल्ट हमारा डेस्टिनेशन पर जाएगा। आप एक इनपुट ले सकते हैं यहाँ से कि जब मैं इनपुट प्रेस करूँ तब ही हमारा क्या हो, एडिशन हो। तो I colon zero dot zero slash suppose two ले लिया मैंने। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये एड्रेस ले लिया और आप इसको कंपाइल करके डाउनलोड कर लीजिए। तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं ADDITION ब्लॉक, ये आपके ऊपर रहता है कि आपको कैसे करना है। It is totally depends upon you. So now you can see मेरा कंट्रोलर रन मोड में है। अब ऊपर वाला ब्लॉक ऑटोमेटिकली जब काउंटर्स काउंट करेंगे तो मेरा एडिशन होता रहेगा। सपोज ये वाला भी कुछ काउंट किया तो ऊपर वाले काउंटर्स के साथ सेकंड वाले काउंटर की वैल्यू ऐड होती है इस वाले में, तो अभी टोटल थ्री आ गया।
वन एंड टू थ्री। अब मैं आपको बताता हूँ कि पॉइंट्स वैल्यूज ऐड कैसे करते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे ऐड, यहाँ पर आप कोई भी पॉइंट वैल्यूज ले लीजिए, जैसे 2.4 मैंने ले लिया एंड यहाँ पर 2.4 ले लिया, यानी दोनों वैल्यू 2.4 है। अभी मैं मैनुअली दे रहा हूँ, कोई फील्ड वैल्यू पॉइंट्स में आ रही है तो ये कर सकता है। अब जैसे ही इस इनपुट को मैं प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे कि दोनों वैल्यू ऐड होकर रिजल्ट 4.8 आ गया। यानी आप कह सकते हैं कि अगर पॉइंट में वैल्यू ऐड कराना है तो भी ये ADDITION इंस्ट्रक्शन यूज होता है, बट एड्रेसेस हम फ्लोट यूज करेंगे क्योंकि integer address round off value के लिए बना है और फ्लोट एड्रेस जो है पॉइंट्स वैल्यू के लिए है। अब जैसे 1.8 यहाँ पर ले लिया एंड 1.2 यहाँ पर ले लिया, देन जैसे ही आप इनपुट प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे 1.8 एंड 1.2 बराबर 3.0 मेरा ADDITION आ गया। सो डियर फ्रेंड्स, इस तरीके से हम ADDITION ब्लॉक यूज कर, आ, करते हैं। काफ़ी ज़्यादा यूज होते हैं कैलकुलेशंस में, कंप्यूटर मैथ में ADDITION ब्लॉक। सो होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड वीडियोस को लाइक ज़रूर करें। So thanks for watching my videos, thank you.